Hello students, welcome back. और होप आप सब सेफ़ हो, हैप्पी हो और अपना ध्यान रख रहे हो और अपने फैमिली का भी ध्यान रख रहे हो। वीडियो के टाइटल से आपको पता चल गया होगा कि हम किस बारे में आज डिस्कशन करने वाले हैं। बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज था कि बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई जा चुकी हैं, सिलेबस ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को है, खासकर टेंथ और ट्वेल्थ बोर्ड के बच्चों का। तो अभी इतनी सारी सिलेबस, इतनी सारी चीज़ों को याद कैसे करें। और मैंने काफ़ी सारे बच्चों को सजेस्ट भी किया था कि handy notes बनाने के लिए, बट बहुत सारों का ये भी कंप्लेन है कि हमें पता नहीं है नोट्स कैसे बनाएं, किस तरह से उसको कंपाइल करें डाटा को। आज हम उसी पे डिस्कस करने वाले हैं। तो देखते हैं आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ जाएगी। सबसे इम्पोर्टेंट बात उसी पे बात करते हैं पहले, राइट। तो आपको नोट्स इसीलिए चाहिए क्योंकि आप इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखना चाहते हैं और बाकी चीज़ों को आप छोड़ना चाहते हैं। बुक में बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस रहती हैं, एक चैप्टर के अंदर आपको 20 पेजेस मिल जाएंगे, लेकिन आपको 20 का 20 पेज पूरा कम्प्लीटली याद नहीं रखना है। आप जब क्लास में कोई चीज़ पढ़ाया जाता है तो आप उस चीज़ को उसी टाइम के लिए याद रखते हो, लेकिन एक दिन के बाद आप उसका 40% भूल जाते हो। ये ब्रेन का एक नेचुरल टेंडेंसी है, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते। यहाँ पे देखिए, मैंने एक कर्व यहाँ पे लिया है और ये मैंने एक जर्नल से लिया है, ओके। तो इसे बोलते हैं the curve of forgetting. मतलब जैसे जैसे दिन बढ़ता जाता है ना, एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, तीन दिन हो गया, आप किसी चीज़ को पढ़े हुए हो तो फिर आप धीरे धीरे उस चीज़ को भूल जाओगे। ये सिंपल सा लॉजिक है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है हंड्रेड परसेंट आप जब देखते हो एक चीज़ को तभी याद रहते हैं। उसके बाद एक दिन बाद आप वैसे भी साठ परसेंट चीज़ें ही याद रख पाते हो, रिटेन कर पाते हो और बाकी चीज़ें भूल जाते हो। तो आपके ब्रेन को बार बार एक चीज़ को याद दिलाने की ज़रूरत पड़ जाती है कि ये चीज़ मेरे लिए इम्पॉर्टेंट है और इसको मुझे याद रखना है। जैसे कि आपके पास अभी बहुत ज़्यादा सिलेबस है तो उसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले कंपाइल करना है डेटा को और आपको बार बार रिवाइज़ करते रहना है, अपने ब्रेन को बार बार याद दिलाते रहना है कि भाई ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है मेरे लिए और इसको मुझे रिटेन करके रखना है। तो उसके लिए आपको चाहिए एक handy notes जहाँ पे कि सारा कुछ इम्पॉर्टेंट डेटा आपके पास अवेलेबल हो। बहुत से बच्चे पूछते हैं कि क्लास में जो नोट्स प्रोवाइड किया जाता है उसमें प्रॉब्लम क्या है, हम उसी को रेफ़र कर सकते हैं। नो डाउट आप उसको रेफ़र कर सकते हो, लेकिन handy notes होना आपके लिए इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि उसमें आप अपने खुद से लिखे होगे उन चीज़ों को, कुछ चीज़ें आप खुद ऐड ऑन कर सकते हो, राइट। उसके साथ साथ आप रिवीजन के लिए जो नोट्स अपना handy notes बनाओगे ना, वो काफ़ी ज़्यादा कंपाइल्ड फॉर्म में होगा। अभी जैसे पूरा बुक है, बीस पेज का एक चैप्टर है, उसको जब आपके टीचर नोट्स डिक्टेट कराते हैं तो हर एक डेफिनेशन, हर एक पॉइंट सारा कुछ टच करके डालना होता है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, राइट। तो उसको भी आपको फिर से कंपाइल करना है, फिर से आपको कंप्राइज करना है, छोटा सा एक नोट बनाना है। एक पेज का जो नोट है वो चार पांच लाइन में कंप्लीट हो जानी चाहिए विद डेफिनेशन।
तो मैं आज आपको कुछ टिप्स बताने वाली हूँ जिसमें कि ये नोट टेकिंग जो है और नोट मेकिंग आप अच्छे से कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जब नोट्स बनाना है तो कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा कि आपको पूरा सेंटेंस नहीं लिखना है। कुछ बच्चे हैं, मैंने कुछ बच्चों को नोट्स देखा है, पूरा सेंटेंस लिख के बैठे हैं, उसको पूरा नहीं लिखना है। आपका जो handy notes होगा, जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ है, बस उसी के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स के बारे में लिखना है। मान लो कोई डेफिनेशन आपको लिखना हो तो ये जो डेफिनेशन है ना, ये डेफिनेशन पूरा एज it is आपको उतार के नहीं लिखना है। उस डेफिनेशन में जो चीज़ इंपॉर्टेंट है उसको ही लिखना है। जैसे कि मान लेते हैं एक फॉर एग्जांपल बायोरिएक्टर है, बायोरिएक्टर का आपको एक डेफिनेशन लिखना हो, तो फिर बायोरिएक्टर में क्या है, एक सबसे पहले आपको वेसल, एक बहुत बड़ा वेसल है, मतलब एक लार्ज वेसल आपको लिखना है। उसके बाद आपको क्या मेंशन करना है, इसका फंक्शन क्या है। आप वो चीज़ें तो लिखोगे डेफिनेशन में ना कि इसका काम क्या होता है, तो वो चीज़ें आप छोटे-छोटे एक-एक लाइन में आप उसको लिखोगे, पूरा सेंटेंस आपको नहीं लिखना है, राइट। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात रहा। दूसरा पॉइंट क्या है, आप जब नोट्स बनाने वाले हो तो उसमें फ्लो चार्ट बनाओ। जो डेफिनेशन है उसको एक एक लाइन में, मतलब एक एक वर्ड में करके आप लिख लो। उसके बाद आप फ्लो चार्ट बनाना स्टार्ट करो। कोई भी पॉइंट हुआ उसका मान लो कुछ डिफरेंसेस हैं, ओके, कुछ डिफरेंसेस हैं, किसी के साथ आप इंटर रिलेट कर सकते हो, तो उस केस में आपको फ्लो चार्ट बनाना सीखना होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक चीज़ लेते हैं, सेल के बारे में बात करते हैं, सारे बच्चों को अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मान लो सेल, सेल के आपको कुछ टाइप्स लिखने हैं या फिर आप इसको किस तरह से नोट में कन्वर्ट कर सकते हो। देखो सेल दो तरह के हो सकते हैं, आइदर आपको ये प्रोकैरियोटिक मिल जाएंगे और एक हमारे पास यूकैरियोटिक मिल जाएंगे, राइट। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, इन दोनों के जो पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो डिफरेंसेस आ सकते हैं, उसको कैसे एक एक लाइन में आप लिख सकते हो। जैसे कि प्रोकैरियोट्स के पास क्या नहीं होता, true nucleus, no true nucleus लिख सकते हो यहाँ पे पूरा सेंटेंस लिखने के बजाय, ओके। या फिर आप कैसे कर सकते हो, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस लिख सकते हो, इसको क्रॉस कर सकते हो, या फिर ट्रू न्यूक्लियस यहाँ पे टिक कर सकते हो। इस तरह से आप इसको छोटे-छोटे फॉर्म में कन्वर्ट करोगे। नेक्स्ट क्या है, डायग्राम्स इंक्लूड करना। जो आपके एनसीईआरटी के अंदर जो इंपॉर्टेंट डायग्राम्स होते हैं उसको एज it is पूछा जाता है कभी-कभी, राइट। तो उसको जब आप नोट्स बनाओगे तो उस, उस नोट्स के एंड में वो सारे डायग्राम्स आपके हो जाने चाहिए। छोटे-छोटे डायग्राम्स बनाओ, ऐसा नहीं कि पूरा बहुत बड़ा सा पूरा पेज में डायग्राम बना दिया, नहीं, ज़रूरी नहीं है। वन फोर्थ करो पेज को और हर एक, अ, हर एक पार्ट में आप एक एक डायग्राम को बना सकते हैं छोटे-छोटे नोट्स के साथ, ओके। उस डायग्राम के अंदर जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, छोटे-छोटे पॉइंट्स में उसको एक एक वर्ड में लिख लो, कंप्लीट कर लो उस चीज़ को, ओके। और जब आप नोट्स बनाओ उसमें माइंड मैप्स बनाने का भी कोशिश करो, रिलेट करने का कोशिश करो किसी के साथ, ओके। जैसे कि मान लेते हैं एक चीज़ है एनवायरनमेंट के बारे में कोई पढ़ रहा है, पोल्यूशन के बारे में मान लो, तो पोल्यूशन को आप कैसे कर सकते हो? जब आप पोल्यूशन लिखोगे, पोल्यूशन लिखने के बाद कौन कौन सा पोल्यूशन आपके पास है, एयर पोल्यूशन एक है, राइट, इसको यहाँ पे आपने डाल दिया, वाटर पोल्यूशन का डाल दिया, ओके, उसके बाद और सॉलिड वेस्ट प्रोडक्शन, इस तरह का कुछ पोल्यूशन के पॉइंट्स आप लिख सकते हो। उसमें छोटे छोटे डायग्राम आप बना सकते हो, जैसे कि मान लो यहाँ पे नॉइज़ पोल्यूशन आपने लिखा, नॉइज़ पोल्यूशन में आप इस तरह से स्पीकर का ये लगा सकते हो, सो that आप जब इसको रिवाइज करो तो ये डायग्राम देख के, मतलब ये छोटा सा इमेज जो आपने बनाया था इसको देख के आपके दिमाग में स्ट्राइक कर जाए कि हाँ यहाँ पे नॉइज़ पोल्यूशन भी था अगर, ओके। इसके नीचे आप एक दो पॉइंट लिख सकते हो जो चारों को डिफ्रेंशिएट कर ले। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है handy notes के लिए, ओके। और क्या आप कर सकते हैं handy notes में, फ्लो चार्ट्स बना सकते हैं जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था। उसके बाद और आप क्या कर सकते हो, शॉर्ट ट्रिक्स लिख सकते हो याद रखने के लिए। ऐसे बहुत सी चीज़ें होती हैं जो याद नहीं रहती या फिर बहुत सारे इन्फॉर्मेशंस होती हैं, तो उसको आप कैसे याद रखोगे, शॉर्ट ट्रिक्स भी लिख सकते हो अपने नोट्स में। और क्या कर सकते हैं, कुछ कलर पेन यूज़ कर सकते हो। कलर से क्या होता है, कुछ इमेजेस हमारे ब्रेन में बनते हैं। जब अलग-अलग कलर्स के इमेजेस बनेंगे, जैसे कि आपने कोई डेफिनेशन लिखा है यहाँ पे, मान लेते हैं ये एक handy नोट है, ओके, इसको आप यहाँ पे डेफिनेशन लिख रहे हो, डेफिनेशन को हेडिंग जब आप दोगे तो उसको रेड से दे दो, उसके बाद जो डेफिनेशन है उसको ब्लैक में आपने लिखा, आपने अपने जो handy नोट है उस, उसका एक रूल बना दिया। कोई भी हेडिंग आप लिखते हो तो रेड में लिखते हो, अगर वो डेफिनेशन हुआ तो उसको ब्लैक में आप, आप लिखते हो उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ओके, और बाकी जितने भी सिंपल सिंपल पॉइंट्स हैं उसको आपने ब्लू में कंसिडर किया, ब्लू में लिखा, तो वो आपके दिमाग में एक पिक्चराइज्ड फॉर्म रहेगा आपका जो handy नोट है उसमें, कि जहाँ जहाँ आपको ब्लू कलर दिखेगा आपका दिमाग अपने आप उसको रिकॉग्नाइज करने लग जाएगा कि ये सारा सिंपल सिंपल पॉइंट्स हैं, ये डेफिनेशन तो नहीं है, ओके। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, चार्ट्स बना सकते हैं, पाई चार्ट्स बना सकते हैं, राइट। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम इकोसिस्टम के बारे में बात करें, एक छोटा सा इकोसिस्टम आता है जो नाइन्थ के बच्चे पढ़ते हैं, ट्वेल्थ में भी है, तो इकोसिस्टम में पिरामिड्स आता है, राइट। तो पिरामिड आपने बना दिया इस तरह से। पिरामिड में सब कुछ आपको नहीं लिखना है कि what is pyramid, pyramid में क्या क्या, कौन कौन से लेवल में क्या क्या होता है, उसको उस तरह से थोड़ी आप लिख पाओगे handy notes में। handy notes मतलब कंपाइल्ड डेटा, राइट। तो इस तरह से आपने एक पिरामिड बना दिया। यहाँ पे नीचे, सबसे नीचे क्या होते हैं, प्रोड्यूसर होते हैं। प्रोड्यूसर आपने लिख दिया। प्रोड्यूसर के साथ यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, प्रोड्यूसर में कौन-कौन आते हैं उनको आप लिख सकते हैं।
यहाँ पे प्राइमरी कंज्यूमर्स हैं, सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं, इनके एग्जाम्पल यहाँ पे आपने लिख दिया। इस तरह से आप इन चीज़ों को कंपाइल करके जो 20 पेज का एक बुक है उसको आप दो पेज में कन, मतलब बना सकते हैं। उसमें क्या होगा, सबसे इंपॉर्टेंट फ़ायदा है आपको रिवीजन के टाइम पे ये बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, जो नोट्स आपने बनाए, अभी तो सबसे पहले एक एन सी रेफर करके आपने बनाया होगा, राइट। उसके बाद क्या करना है, जैसे ही आप रिवाइज करोगे क्वेश्चंस के थ्रू, जैसे आपने मान ले बोर्ड के बच्चे हैं, बोर्ड के बच्चे अभी क्वेश्चन प्रैक्टिसिंग कर रहे होंगे, तो क्वेश्चंस प्रैक्टिसिंग के टाइम पे जो क्वेश्चन रिपीटेडली पूछा जा रहा है उसको आप क्या कर सकते हो, आपके नोट्स में डाल सकते हो, आपके handy notes में। तो उससे क्या होगा, आपके दिमाग में एक चीज़ हमेशा रहेगी कि ये जो पॉइंट्स मैंने लिखा है ये बार बार रिपीट हुआ है और मुझे इस पॉइंट को अच्छे से याद भी रखना है, राइट। उसको आप किसी अलग पेन से भी लिख सकते हो, या फिर अगर वो चीज़ ऑलरेडी आपके नोट्स में अवेलेबल है तो उसको आप मार्क भी कर सकते हो, किसी दूसरे कलर से हाईलाइट कर सकते हो, या फिर कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपको मिल गया तो आप उसको ऐड कर सकते हो, राइट। अब सवाल आता है कि जो handy notes होते हैं वो कॉपी मतलब नोटबुक खरीद के उसमें बनाया जाए या फिर ए फोर शीट्स में बनाया जाए। ए फोर शीट सबसे बेस्ट होता है, नोट्स भी आप नोट्स में भी आप बना सकते हो, लेकिन ए फोर शीट में आ, क्या है कि वो जो पेजेस होते हैं वो थोड़े लार्ज पेज होते हैं, तो उसको आप डिवाइड करके अच्छे से छोटे छोटे एरियाज़ में आप बना सकते हो, अपना पूरा चैप्टर को अच्छे से लिख सकते हो। अगर आप नोटबुक यूज़ कर रहे हैं तो उसमें लास्ट में क्या करना, को एक पेज या दो पेज उसमें छोड़ देना। एक चैप्टर का मान लो आपने कंपाइल्ड नोट बना लिया, उसके बाद दो पेज आपने छोड़ दिया, फिर नेक्स्ट चैप्टर शुरू कर रहे हो, क्योंकि वो जो दो पेज आपने छोड़ के रखा है उसमें कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन अगर आप दोबारा से जब पढ़ते हो या फिर आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो उसमें मान लो आपको कुछ न्यू पॉइंट मिल गया, कहीं पे आपने कुछ आंसर पढ़ा, वहाँ पे आपको लगा कि ये पॉइंट मुझे लिखना चाहिए सो that कि मेरे मार्क्स में इंप्रूवमेंट आए, तो उसको भी आप वहाँ पे ऐड कर देना, राइट। और अगर आप ए फोर शीट यूज़ कर रहे हो तो डेफिनेटली आप पेपर रिमूव भी कर सकते हो, स्टेपल अगर किया हुआ है तो पेपर रिमूव कर सकते हो, दूसरा पेपर ऐड भी कर सकते हो, तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। तो आपको क्या क्या काम करने हैं, handy notes डेफिनेटली एक रखना है अपने पास, सो that कि आपको रिवीजन करने में आसानी हो चीज़ों को। आपको पूरा बुक रिवाइज नहीं करना है, बस handy notes रिवाइज करने हैं। रिकॉल करते टाइम ये सबसे इंपॉर्टेंट काम करेगा, ओके। उसमें आपको फ्लो चार्ट्स इंक्लूड करना है, लाइन डायग्राम्स इंक्लूड करने हैं, शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक्स आपको यूज यूज़ करने हैं, जो चीज़ें आपको याद करने में मुश्किल होती हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सारा कुछ वहाँ पे आपको मेंशन करना है, वन वर्ड में आपको मेंशन करते चलना है, आपको पूरा सेंटेंस वहाँ पे नहीं लिखना है, बुक आपको नहीं छापना है फिर से, ऑल राइट। सो होप कि इसमें से काफ़ी सारे बच्चों का कुछ क्वेरीज जो था वो क्लियर हुआ होगा। और भी अगर मुझे कुछ और क्वेरीज अगर मिलते हैं दूसरे किसी भी टॉपिक पे जो मुझे लगे कि आपको बताना ज़रूरी है तो मैं डेफिनेटली उसमें आपकी हेल्प करने का कोशिश करूँगी। सो अभी जाइए और handy notes बनाना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आप दूसरों से किस तरह से आगे रहेंगे ये भी आपके handy notes डिसाइड करेंगे, क्योंकि handy notes में जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स आप लिखोगे वो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स भी दिलाएंगे बाकी बच्चों से। So thank you very much for watching this video.